Hello friends, welcome to my study fit channel. दोस्तों, आज मैं endocrinegland यानी अंतःस्रावी ग्रंथि के अंतर्गत आने वाले पैराथायराइड ग्रंथि के बारे में डिटेल में बताऊंगी। इस वीडियो को देखने के बाद आपका पैराथायराइड ग्रंथि से सभी डाउट क्लियर हो जाएंगे। एंड दोस्तों, इसलिए वीडियो को पूरा देखिएगा। और यदि आप Physical Education के किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स, चाहे किसी भी स्टेट का हो, TGT, PGT, KVS, NVS, CLT का प्रिपरेशन सिलेबस के अकॉर्डिंग करना चाहते हैं तो मेरे चैनल पे सभी वीडियोस सिलेबस के अकॉर्डिंग है। सभी वीडियोज को वॉच करके आप अपने प्रिपरेशन को बेहतरीन बना सकते हैं। एंड दोस्तों, 100 से ज़्यादा videos previous year MCQs questions के बनाए गए हैं जो वेरी इंपॉर्टेंट है, उसका प्रैक्टिस करना न भूलिएगा। तो दोस्तों चलिए चलते हैं अपने टॉपिक पैराथायराइड ग्रंथि के बारे में जानते हैं। जैसा कि दोस्तों पैराथायराइड ग्रंथि पर पीयूष ग्रंथि का कंट्रोल नहीं होता है। जैसा कि दोस्तों पिछले वीडियो में मैंने पीयूष ग्रंथि यानी मास्टर ग्रंथि के बारे में बताया है, जिसे पिट्यूटरी ग्रंथि बोलते हैं। जैसा कि मैं बताई हूं कि पीयूष ग्रंथि का अन्य सभी ग्रंथियों पर नियंत्रण होता है, इसीलिए उसको मास्टर ग्रंथि कहते हैं। बट पैराथायराइड ग्रंथि पर पीयूष ग्रंथि का नियंत्रण नहीं होता है। जैसे कि दोस्तों पैराथायराइड ग्रंथि कहाँ पे होता है हमारे शरीर में, तो जो हमारा थायराइड ग्रंथि हमारे गले में यानी कंठ पे थायराइड ग्रंथि होता है, उस थायराइड ग्रंथि के पश्च सतह पर यानी पीछे सतह पर मटर के दाने के समान चार की संख्या में होता है, यानी दो जोड़ी। इसका भार 30 मिलीग्राम होता है और प्रत्येक ग्रंथि जो होती है चार की संख्या में होती है। चारों जो है प्रत्येक 6 से 7 मिलीमीटर लंबी और 3 से 4 मिलीमीटर चौड़ी होती है। इससे दोस्तों थायराइड पैराथायराइड ग्रंथि से पैराथार्मोन हार्मोन स्रावित होता है और पैराथार्मोन हार्मोन को कोलिक का हार्मोन भी कहते हैं। और यह 84 अमीनो अम्लों की बनी एक प्रोटीन होती है और होमियोस्टेसिस में महत्वपूर्ण सहयोग करता है और यह कैल्शियम के चय अपचय को व्यवस्थित करता है। यह रक्त एवं शरीर में कैल्शियम की उचित मात्रा को बनाए रखने में योगदान देता है, इसको ध्यान में रखिएगा। एंड यूरिन के रास्ते कैल्शियम की मात्रा के उत्सर्जन को कम करता है। विटामिन डी इसमें सहयोग करता है। पेशी संकुचन, प्रेरणा संवहन, रक्त स्कंदन यानी रक्त का जमना एवं अस्थि निर्माण में यह सहायता करता है। हड्डियों के विघटन को कम करता है तथा मूत्र में कैल्शियम के उत्सर्जन को बढ़ाकर पैराथार्मोन से विरोधी भूमिका निभाता है।
एंड दोस्तों अब बात करेंगे कि पैराथायराइड स्राव का नियंत्रण कैसे होता है। जैसा कि दोस्तों कंट्रोल ऑफ पैराथायराइड सिक्रेशन यानी पैराथायराइड स्रावण का नियंत्रण कैसे होता है। जैसे कि दोस्तों रक्त में जब कैल्शियम की मात्रा कम हो जाती है तो हार्मोन्स का स्रावण बढ़ जाता है, यानी पैराथार्मोन हार्मोन का स्रावण बढ़ जाता है। जब रक्त में कैल्शियम की मात्रा कम हो जाती है तो हार्मोन का स्रावण बढ़ जाता है, और जब रक्त में कैल्शियम की मात्रा बढ़ जाती है तो हार्मोन का स्रावण घट जाता है। यानी कि जब कैल्शियम की मात्रा कम हो जाती है तो हार्मोन का स्रावण बढ़ जाता है, कैल्शियम की मात्रा बढ़ जाती है तो हार्मोन का स्रावण घट जाता है। ये ध्यान में रखिएगा। अब बात करते हैं दोस्तों कि पैराथायराइड में पैराथार्मोन हार्मोन्स के अल्प स्राव से कौन रोग होता है और अति स्राव से कौन होता है, कौन सा रोग होता है। तो सबसे पहले बात करेंगे अल्प स्राव से होने वाले रोग। अल्प स्राव से बच्चों में रिकेट्स और टिटेनी होता है और वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया हो जाता है। बच्चों में रिकेट्स जो होता है इसमें अस्थियां कमजोर हो जाती हैं। एंड जो टिटेनी होता है, टिटेनी में क्या होता है कि ईसीएफ में, ईसीएफ का फुल फॉर्म होता है एक्स्ट्रा सेल्यूलर फ्लूइड, यानी इस ईसीएफ में कैल्शियम की मात्रा कम और फास्फेट की अधिक हो जाती है, जिससे पेशियों एवं तंत्रिकाओं में उत्तेजना, ऐंठन एवं कंपन बढ़ जाती है। यदि यही क्रिया लंबे समय तक होती है तो इसे टिटेनी कहते हैं। यह स्थिति हाइपोकैल्सीमिया कहलाती है और इसके प्रभाव से रोगी कंठ की पेशियों में, रोगी के कंठ की पेशियों में संकुचन होने के कारण सांस नहीं ले पाते हैं तथा दांतों, हड्डियों एवं बालों आदि का पूर्ण विकास नहीं होता है। एंड दोस्तों वयस्कों में कौन सा अल्प स्राव से रोग होता है? वयस्कों में ऑस्टियोमलेशिया होता है। ऑस्टियोमलेशिया इसमें कैल्शियम की कमी के कारण होता है यह, और हड्डियां कोमल तथा भंगुर यानी टूटने वाली हो जाती हैं। एंड दोस्तों अधिक स्राव से कौन सा रोग होता है? तो अधिक स्राव से कैल्शियम की मात्रा में असंतुलन हो जाता है, जिससे हड्डियों से कैल्शियम निकलकर रक्त के सीरम में आने लगता है, जो अस्थि संबंधित रोग को जन्म देता है, जिससे अस्थियों में गांठें यानी सिस्ट पड़ने लग जाते हैं। इस रोग को ओस्टिटाइटिस फाइब्रोसा सिस्टिका कहते हैं।
रक्त में कैल्शियम के अधिक आने से गुर्दों यानी किडनी में कैल्शियम की मात्रा बढ़ जाने, बढ़ जाती है, जिससे आगे चलकर पथरी होने की संभावना बढ़ जाती है। इसके कारण गुर्दे के फेल होने की भी संभावना होती है। ये ध्यान में रखिएगा, वेरी इंपॉर्टेंट है। एंड दोस्तों अल्प स्राव से वयस्कों में ऑस्टियोपोरोसिस हो जाता है, जिससे अस्थियां छिद्रित हो जाती हैं। तो दोस्तों हमने जाना पैराथायराइड ग्रंथि क्या है और इससे कौन हार्मोन्स निकलता है, इसके क्या कार्य हैं, कौन कौन से रोग होते हैं। I hope कि दोस्तों सभी टॉपिक आपको क्लियर हो गए होंगे, सभी डाउट क्लियर हो गए होंगे। ये वीडियो आपको कैसा लगा मुझे कमेंट में जरूर बताइए और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए दोस्तों, और बने रहिए मेरे चैनल पे डेली बेसिस पर सिलेबस के अकॉर्डिंग पढ़ने के लिए। एंड दोस्तों फर्स्ट बार विजिट कर रहे हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए, जिससे न्यू वीडियो का अपडेट आप तक पहुंचता रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट टॉपिक के साथ, तब तक के लिए जय हिंद।